नमस्कार दोस्तों घरील नुस्खा चैनल में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज जो नुस्खा में आपको बताने जा रहा हूँ आज जिस ब्यूटी टिप्स के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ वो है नाखुन की खुबसूरती को आप कैसे बढ़ा सकते हैं खास कर महलाएं और तें लर्कियां अपने नाखुन को लेकर काफी परिसान रहती हैं वो अपने नाखुन को बढ़ाना चाहती हैं खुबसूरत बनाना चाहती हैं लेकिन बार बार उनके नाखुन तूट जाते हैं और उनके अर्मानों पर पानी फिर जाते हैं दरसल हमारे सरीर में जिन तत्तों की कमी के कारण नाखुन तूट जाते हैं या कमजोर रह जाते हैं अगर हम उन तर्थों के कमी का भरपाई खाने पीने के चीजों से करते हैं या फिर external कोई चीजों का सेवन करके या लगा के करते हैं तो वो पूरी हो जाती है और फिर वो चीजे strong होना सुरू हो जाता है इसलिए नाखुन को अगर आप strong बनाना चाहते हैं खुबसूरत बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आज मैं आपको एक आसान घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ अगर आप इसका इस्तिमाल करेंगे तो आपके नाखुन कम समय में लंबे और खुबसूरत हो जाएंगे इसके लिए हम इस्तिमाल करेंगे लहसन का जहां लहसन आपने देखा होगा लहसन आपके किचन में होता है आपके घरों में होता है लहसन की एक कली को आप ले लिजे और इसे छील कर इसे बीच से दो पार्ट में कट कर दीजे इस परकार से छील दिजे से बरे आसानी से आप छील सकते हैं यह देखे छिल गया चार बार में लेसन छिल जाता है एक वार इदर से निकालिए एक वार उदर से और लेट से राइट से आगे पीछे से छिल जाता है इसे बीच से इस परकार से कट कर दीजे ये दो भाग में तूट जाता है और जब ये दो भाग में तूट जाए तो आप इसको क्या करें अपने नाखुनों पे जो आपके नाखुन है इस परकार से नाखुन के आसपास जो जोईंट है वहाँ पे और नाखुनों पे इस पर आप 5-10 मिनट तक अपने नाखुनों का मसाज करें इस लहसन के कली से तो आपके नाखुन मातर 10 दिन के अंदर-अंदर लंबे हो जाएंगे और स्ट्रॉंग हो जाएंगे मातर 10 दिन में अगर आप अपने नाखुन को लंबा और स्ट्राउंग बनाना चाहते हैं तो लहसन से अपने नाखुनों का मसाज कीजिए और आपका नाखुन लंबा खुबसुरत और स्ट्राउंग हो जाएगा अब अगर आप ये सोच रहे हों कि ऐसा लहसन में कौन सा तत्वा पाया जाता है जिसके कारण की नाखुन लंबे हो जाएगे और हमारे सरीर में इसे कौन से पदार्थ की कमी रह जाती है जिस कारण नाखुन हमारे तूट जाते हैं और लंबे नहीं हो पाते हैं दरसल लहसन में मैगनिशियम, फैस्पोरस और पोटेशियम भरपूर मातरा में पाय जाता है और यही वो तक्त्व है जो हमारे नाखुनों को मजबूत बनाता है दरसल जब आप नाखुनों को लहसन से मसाज करते हैं तो जो यह ज्वाइंट होता है इसके जड़िए आपके तचार के अंदर लहसन के कंच ले जाते हैं जो लहसन का रस होता है वो जाता है और जैसे आप बालों में तेल लगाते हैं तो बाल को ताकत मिलता है और बाल लंबे होने लगते हैं उसी परकार जब हम नाखुन में लहसन लगाते हैं तो नाखुन को पावर मिलता है, सकती मिलता है और नाखुन लंबा और श्ट्राउम होना शुरूर हो जाए दोस्तों आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कॉमेंट करके जरूर बता हैं अगर अच्छा लगा हो तो जादा जादा लाइक करें, सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफकेसन बेल है, घंडी है, उसे जलूर दबा दें ताकि आपको हर रोज नएने टिक्स, नएने वीडियो देखने को मिले आप स्वस्त रहें, सुखी रहें, इसी कामनाओं के साथ आज के लिए बस इतना ही नमस्कार दन्गेवार